Good morning student, class seven के बच्चे ध्यान देंगे। आज हम लोग पढ़ेंगे अध्याय एट, जलवायु और अनुकूलन। जलवायु और अनुकूलन में सबसे पहले हम लोग जलवायु में मौसम के विषय में पढ़ेंगे। हम लोग प्रतिदिन बच्चे प्रकृति में परिवर्तन देखते हैंगे। सूर्य का निकलना, डूबना, चाँद का पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर लगाना, पवन का तेज गति से चलना, तूफान एवं उठते चक्रवात, बिजली का चमकना, वर्षा का होना, तेज पवन का झोंका आदि घटनाएँ आए दिन होती रहती है। इसके अतिरिक्त भी प्रकृति के असाधारण दृश्य आकाश में हम देखते हैं, जैसे कि वर्षा के दिनों में इंद्रधनुष का निकलना। यह सब परिवर्तन हमारे दैनिक जीवन को किसी न किसी रूप में प्रभावित करते हैं। किसी स्थान का तापमान, आर्द्रता, वर्षा, पवन वेग आदि के संदर्भ में वायुमंडल की दिन प्रतिदिन की स्थिति उस स्थान का मौसम कहलाती है। आपको आएगा मौसम किसे कहते हैं, तो ये अंडरलाइन कर दीजिए बच्चे। किसी किसी स्थान पर तापमान, आर्द्रता, वर्षा, पवन वेग आदि के संदर्भ में वायुमंडल की दिन प्रतिदिन की स्थिति उस स्थान का मौसम कहलाती है। हमारा दैनिक क्रियाकलाप उस दिन के मौसम पर के पूर्वानुमान पर आधारित होते हैं। मौसम की जानकारी हमें बच्चे पत्र, समाचार पत्र, दूरदर्शन, रेडियो और दैनिक समाचार पत्रों के द्वारा प्राप्त होता है। दैनिक समाचार पत्रों में आपने देखा होगा मौसम की रिपोर्ट, जिसमें ताप, आर्द्रता और वर्षा के बारे में जानकारी दी जाती है। हम लोग दूरदर्शन एवं टीवी में प्रायः सभी चैनलों पर समाचार के बाद या समाचार से पहले मौसम की जानकारी प्राप्त करते हैं। मौसम का जो रिपोर्ट होता है भारत सरकार के मौसम विज्ञान विभाग के द्वारा तैयार की जाती है। यहाँ क्रियाकलाप वन में बताया गया बच्चे कि गत एक सप्ताह का दैनिक समाचार पत्र लीजिए और उसमें दिनांक, प्रत्येक दिन का तारीख, दिनांक लिखना है। इसमें तापमान लिखना अधिकतम और न्यूनतम, आर्द्रता लिखना है अधिकतम और न्यूनतम और वर्षा। तो ये सारणी आंकड़ों एक सप्ताह का समाचार पत्र लेकर ये सारणी को तैयार करना है।
तालिका में देखेंगे बच्चे, जब आप इस तालिका को बनाएँगे तो आप देखेंगे एक सप्ताह का मौसम जो समाचार पत्र में दर्शाया गया है, उनमें क्या सभी सात दिनों का अधिकतम और न्यूनतम तापमान या आर्द्रता और वर्षा माप समान है? आप पाएँगे कि दिन के, के तापमान एवं आर्द्रता में परिवर्तन दिखाई पड़ता है। इसी प्रकार आप घर में टीवी बैठे बैठे देख देखकर पता लगा सकते हैं कि और शहरों का तापमान कितना है। मुजफ्फरपुर, गया, भागलपुर, पूर्णिया आदि में समाचार पत्र में भी तालिका बनाकर दर्शाया गया है। उसी प्रकार टीवी में भी दर्शाए गए ये दर्शाए गए ये सूचीबद्ध अधिकतम आंकड़ों को दिखाया गया है। इन आंकड़ों से यह पता चलता है कि प्रत्येक दिन में तापमान, आर्द्रता एवं वर्षा में परिवर्तन के साथ साथ स्थान के अनुसार भी इनमें परिवर्तन होते हैं। इस प्रकार किसी स्थान का पर तापमान, आर्द्रता, वर्षा, पवन वेग में प्रतिदिन का परिवर्तन उस स्थान का मौसम कहलाती है। आप देखेंगे बच्चे, यहाँ कुछ आंकड़े दिखाए गए हैं। किसी भी स्थान का मौसम एक तरह का नहीं होता। जैसे यहाँ दिया गया है एक पाँच बारह, दो पाँच बारह, यहाँ तारीख दिए हैं दिनांक, पैंतीस डिग्री, पच्चीस डिग्री सेल्सियस, तीस डिग्री, पैंतीस डिग्री, ये सेल्सियस दिया गया है तापमान, है ना, अधिकतम तापमान दिया। आप देख सकते हैं इस आंकड़ों के अनुसार क्या पहले तारीख या दूसरे तारीख या तीसरे तारीख में क्या समान तापमान है? आप देखिए बच्चे, यहाँ अलग अलग दिखाई दे रही है। तो सब प्रत्येक दिन का अलग अलग तापमान दर्शाया गया है, तो समान तापमान नहीं होते हैं, है ना। इस प्रकार एक आंकड़ा दिया गया है, इसको भी हम ग्राफ के द्वारा दर्शा सकते हैं। मौसम संबंधी और अधिक जानकारी हमें मौसम विज्ञान विभाग कार्यालय से भी प्राप्त हो सकता है। मौसम का यह परिवर्तन सूर्य एवं पृथ्वी के आपसी संबंध, जैसे पृथ्वी के किस भाग पर सूर्य की किरणें किस कोण पर आ रही है, के कारण होता है। सूर्य की पृथ्वी से अधिकतम दूरी होने के कारण बावजूद भी इसके द्वारा उत्सर्जित ऊष्मीय ऊर्जा इतनी अधिक है कि पृथ्वी पर इसका प्रभाव पड़ना स्वाभाविक है।
तो हम लोग ग्रुप डिवाइस करके बच्चे, हम लोग एक मौसम की रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं ना। तो फ़िलहाल हमें इन सभी चीज़ों के लिए समय निकालना पड़ेगा, है ना। तो बच्चे आप अपने से चार पांच बच्चे मिलकर इस क्रियाकलाप को कर सकते हैं। जैसे यहाँ दिया गया है, कुछ क्रियाकलाप दिए गए हैं, है ना, तालिका दिए गए हैं, इसको पढ़िए बच्चे ध्यान से, है ना। उसके बाद यहाँ कुछ क्रियाकलाप दिए गए हैं, सारणी दिए गए हैं और यह पता लगाएं कि पंद्रह नवंबर का दिन कैसा था। तो इस तालिका से आप इसको बता सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे। Thank you.